पाठ नौ, हम दीवानों की क्या हस्ती। प्रस्तुत कविता में अल्हड़, मस्ती, स्वतंत्र प्रिय व्यक्ति की फक्कड़ता को दर्शाया गया है, जो घर संसार और अपना पराया भूलकर आगे बढ़ता जाता है। वो इस दुनिया को अपना निस्वार्थ प्यार देता है और जग से उसी प्रकार के निस्वार्थ प्रेम को पाने की उम्मीद भी करता है। लेकिन माया मोह में लिप्त ये संसार अपने में ही मग्न है। हम दीवानों की क्या हस्ती, आज यहाँ कल वहाँ चले। मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। आए बनकर उल्लास कभी, आँसू बनकर बह चले अभी। सब कहते ही रह गए, अरे तुम कैसे आए, कहाँ चले? किस ओर चले मत ये पूछो, बस चलना है इसलिए चले। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। दो बात कही, दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए। छक्कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। हम मान रहित अपमान रहित जी भर कर खुलकर खेल चुके। हम हँसते हँसते आज यहाँ प्राणों की बाजी हार चले। अब अपना और पराया क्या, आबाद रहे रुकने वाले। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले।
भगवती चरण वर्मा।